वीडियोस बनाए हैं एसी के रिमोट के फंक्शंस के ऊपर, एसी के फंक्शंस के ऊपर, सर्विस के ऊपर। और एक कमेंट ना सबसे ज़्यादा आता है कि एसी के रिमोट की पूरी सेटिंग्स बता दो कि रिमोट में कौन सा बटन किस लिए दिया रखा है, किस लिए काम कर रखा है। तो आज हम इस वीडियो में हर फंक्शन के बारे में जानेंगे, रिमोट के हर बटन के बारे में कि कौन सा बटन किस लिए है। और साथ ही में ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए स्किप मत करना, ताकि आप अगर ये वाला एसी यूज़ कर रहे हो लॉयड का तो इसके रिमोट के आपको बेसिक फंक्शंस पता होने चाहिए। चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला बटन पावर के लिए है, यानी कि ऑन ऑफ के काम आता है, सबको मालूम है। दूसरा बटन है यहाँ पे टर्बो। अब टर्बो के लिए काफ़ी लोग यूज, यूज़ कर रहे हैं टर्बो को, और टर्बो में ना लोगों को कंफ्यूजन है। लोग कह रहे हैं कि मैंने अपना एसी 22 डिग्री पे सेट कर दिया और मैं टर्बो भी ऑन कर देता हूँ। कोई कहता है कि मैंने 24 डिग्री पे सेट कर दिया और मैं टर्बो भी ऑन कर देता हूँ, इससे कूलिंग जल्दी होती है। अब मैं आपको टर्बो का मतलब बताता हूँ, टर्बो किस लिए है। देखिए नॉर्मली क्या होता है, जब आप एसी अपना स्विच ऑन करते हैं बिजली से और उसके बाद में एसी को आप पावर ऑन करते हैं, तो एसी के कंप्रेसर को स्टार्ट होने में 2 से 3 मिनट का वक्त लग जाता है। उसके बाद एसी कूलिंग करना स्टार्ट करता है। टर्बो मोड कब काम आएगा मैं बताता हूं। मान लीजिए आप बहुत ज़्यादा गर्मी से बाहर से जस्ट अपने घर के अंदर एंटर हुए हैं और आते ही आपने पावर बटन तो दबा दिया, लेकिन एसी का कंप्रेसर ऑन होने में क्योंकि 2 से 3 मिनट लगते हैं, तो कूलिंग जो है वो 2 से 3 मिनट के बाद शुरू होती है। तो आपको अगर इंस्टेंट कूलिंग चाहिए तो टर्बो का मतलब है आप इस बटन को जैसे ही दबाएंगे कंप्रेसर तुरंत स्टार्ट हो जाएगा और एसी तुरंत कूलिंग करने लग जाएगा। इसमें एसी को हमने टाइम दिया ही नहीं है, हमने इंस्टेंट जो है कंप्रेसर को फोर्सफुली स्टार्ट कर दिया। तो टर्बो तभी काम आता है जब आपको इंस्टेंट कूलिंग चाहिए। रोज रोज टर्बो यूज मत करो, कोई फायदा नहीं है। उसके बाद में फैन का बटन आता है। फैन का बटन बेसिकली फैन की स्पीड को कंट्रोल करने के लिए होता है। जैसे कि यहाँ पे अभी देखो 2 ब्लॉक्स बन रखे हैं, तो यहाँ पे ये 3 हो गए, अब ये ऑटो पे चला गया तो 1 2 3। तो मैं वैसे बेसिकली जो है इसको 2 पे रखता हूँ, मीडियम पे। तो फैन का बटन हमारी फैन की स्पीड के लिए होता है। प्लस माइनस हमारा टेम्परेचर के लिए सभी को पता है। ये भी हमारा स्विंग के लिए और ये भी हमारा स्विंग के लिए है, क्योंकि लॉयड के एसी में 4 वे स्विंग आता है, ऊपर नीचे के लिए ये वाला, लेफ्ट राइट के लिए ये वाला काम आ-, आता है। तो ये दोनों बटन जो है स्विंग के काम आते हैं। बीच वाला जो बटन है मोड के लिए काम आता है। मोड में क्या होता है, इसमें ड्राई मोड होता है, कूल मोड होता है। कूल मोड में क्या है, कंप्रेसर चलता है, मस्त एकदम से ठंडी हवा आती है। ड्राई मोड जो है बारिश के समय काम आता है। उसके बाद फैन मोड होता है जिसमें कंप्रेसर नहीं चलता, सिर्फ फैन चलता है। तो मोड यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, टेम्परेचर यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये चीज़ें तो वैसे बेसिकली सभी को पता है। अब यहाँ नीचे बटन्स के ऊपर आ जाते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है होने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पे माई मोड आता है, ये किसके काम आएगा। अब बेसिकली क्या होता है ना, घर में जैसे कभी कोई एसी यूज़ करता है, कभी कोई एसी यूज़ करता है, तो आपकी बेसिक सेटिंग्स जो है ना वो ख़राब हो जाती है। खास करके घर में जब बच्चे होते हैं वो रिमोट के साथ छेड़खानी कर देते हैं, सेटिंग्स ख़राब हो जाती हैं।
तो माई मोड में आप प्रेफर्ड अपनी setting रख सकते हो। जैसे मैंने अभी 26 पे कर रखा है, फ़ैन की स्पीड टू है और मेरा जो एसी है वो कूल मोड पे चल रहा है। तो मैंने क्या करना है, माई मोड को थोड़ी देर के लिए दबा के रखना है। आ, मैं इससे पहले आपको एक चीज़ और बता देता हूँ। अब यहाँ पे जैसे कि देखो माई मोड में ना, माई मोड जैसे मैंने दबाया, यहाँ पे वन लिखा आ गया, दोबारा दिखाऊंगा तो यहाँ पे टू लिखा आ गया, यानी कि दो मोड जो है मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो बेसिकली माई मोड में आप अपना कोई भी मोड जो है सेट करके रख सकते हैं, ताकि अगर रिमोट के साथ किसी ने छेड़खानी कर दी, आप सिर्फ माई मोड का बटन दबाओ और आपका एसी उसी setting पे चलने लग जाएगा जो आपने कर रखी थी। तो इसके लिए आपको माई मोड के बटन को थोड़ी देर के लिए दबा के रखना है, उसके बाद में जो setting आपने कर रखी है वो बाय डिफॉल्ट इसमें सेट हो जाएगी। अब ऑक्स सीट वाला जो बटन है हर एसी में काम नहीं करता, रिमोट ऑलमोस्ट सिमिलर होते हैं इन सारे एसीज के। तो ऑक्स सीट वाला सिर्फ उसी में काम करेगा जो एसी ठंडे के साथ साथ गर्म हवा भी फेंकता है, वो ठंड के टाइम पे काम आता है। तो हीट वाला बटन उन्हीं एसी में काम करेगा जिनमें हीटिंग वाला ऑप्शन है। स्लीप के बटन में क्या होता है, जैसे मान लीजिए अभी मेरा एसी चल रहा है, अगर मैंने अभी स्लीप का बटन दबा दिया तो हर दो घंटे में इसका टेम्परेचर जो है बढ़ता जाएगा, यानी अभी छब्बीस पे है, फिर ये अट्ठाईस हो जाएगा, फिर ये तीस हो जाएगा, तीस से आगे तो बढ़ता नहीं है, तो सात आठ घंटे तक जो है इसका टेम्परेचर बढ़ता रहेगा और उसके बाद एसी अपने आप ऑफ हो जाएगा। ब्लो मोड, ब्लो मोड बहुत काम की चीज़ है, इसके बारे में मैं इस वीडियो में नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूं। बेसिकली सेल्फ क्लीनिंग होती है एक तरीके की। ब्लो मोड का वीडियो मैंने बना रखा है, ऊपर आई बटन में आप चेक करो, वो वीडियो आप जाके चेक कर लेना। तो ब्लो मोड के ऊपर मैं एक प्रॉपर वीडियो बना चुका हूँ। टाइमर ऑन और टाइमर ऑफ दो सेटिंग्स होती हैं इसमें। टाइमर ऑन से क्या है कि अभी मान लो मैंने एसी ऑफ कर दिया, अगर मैं टाइमर ऑन सेट करता हूं तो टाइमर ऑन से क्या है, मेरा एसी उतने समय के बाद में फिर से अपने आप ऑन हो जाएगा। और अगर मैं टाइमर ऑफ सेट करता हूं तो मेरा एसी उतने समय के बाद अपने आप ऑफ हो जाएगा। एक बार मैं करके बताता हूं, इसके ऊपर भी वैसे मैं डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूं। मान लीजिए मेरा एसी अभी ऑफ है, मान लीजिए ऑफ है, तो मुझे टाइमर ऑन का बटन दबाना है और यहाँ पे आधा घंटा एक घंटा हो गया, उसके बाद दोबारा टाइमर ऑन दबाना है। अब यहाँ पे ये एक घंटा सेट हो गया। तो अगर मेरा एसी ऑफ है, एक घंटे के बाद जो मेरा एसी है वो फिर से ऑन हो जाएगा। और अगर मैं ऑफ की बात करूं तो पहले एक बार टाइमर ऑफ दबाना है, एक जैसे मान लीजिए दो घंटे का टाइम लगाया, दोबारा टाइमर ऑफ, तो अभी तो मैंने ऑन कर रखा था ना, अब दोबारा दबाऊंगा टाइमर ऑफ, ये मेरा दो घंटे का टाइम जो है सेट हो गया। तो दो घंटे बाद मेरा एसी जो है वो अपने आप ऑफ हो जाएगा। अब सेंस, हेल्थ और लाइट, लाइट का बटन किस लिए काम आता है? एसी के ऊपर जो लाइट आती है ना, जिस पे आपका टेम्परेचर लिखा होता है, रात के समय अगर आप इस बटन को दबा दोगे, वैसे दिन में भी दबा सकते हो, मतलब रात में क्या होता है ना, लाइट आंखों में चुभती है, तो ये बटन दबाने से जो है आपके एसी के ऊपर जो टेम्परेचर शो हो रहा है वो नहीं शो होगा। अब दो बटन्स बचते हैं, हेल्थ का और सेंस का, इसके बारे में बताते हैं। इसमें ना एक्चुअली में क्या है, काफ़ी चीज़ों को लेके मैं भी क्लियर नहीं हूँ, तो जितना मुझे पता है मैं उतना बता देता हूँ आपको। हेल्थ वाले में क्या होता है, क्योंकि मैंने जब लॉयड का एसी इंस्टॉल किया था तो मैंने लॉयड इंजीनियर से ही पूछा था, जो सर्विस इंजीनियर आए थे, मैंने लॉयड कंपनी से ही इंस्टॉल करवाया था। तो हेल्थ वाले में बेसिकली क्या होता है, इसमें कुछ एयर फिल्टर्स लगे हैं मेरे वाले एसी में, तो फ्रेश एयर मिलती है। तो हेल्थ के बटन को दबाने से यहाँ पे देखो एक सिंबल आ जाएगा नीचे, पेड़ जैसा बना, मैं देखो दबा के दिखाता हूँ। ये दबाया तो मैंने यहाँ पे देखो ये पेड़ बना आ गया। तो हेल्थ से बेसिकली ये होता है कि आपको क्लीन एयर मिलती है।
ठीक है। और सेंस से क्या होता है कि यहाँ पे एक बॉडी टेम्परेचर को सेंस कर लेता है एसी। सेंस दबाने से बॉडी टेम्परेचर को सेंस कर लेता है एसी और फैन स्पीड जो है उस हिसाब से एडजस्ट हो जाती है, तो जो है कि रूम में कूलिंग का इफेक्ट सही मिलता है। तो बेसिकली बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं हूँ मैं इन दोनों बटन्स को और इनको मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया है। मैं कोशिश करूंगा इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बना दूं, लेकिन उसमें मैं आपको तरीके से जो है एक्सप्लेन करना चाहूँगा चीज़ों को। साथ ही में ये रिमोट में ना लॉक भी हो जाता है। रिमोट लॉक कैसे करना है, उसको अनलॉक कैसे करना है, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, आप वो वीडियो चेक कीजिए मेरे चैनल पे। और यही है बेसिक फंक्शन इसके। आपने बेसिकली इसे कूल मोड पे ही चलाना है, स्विंग अपने हिसाब से सेट करना है। टर्बो मैंने बता दिया इंस्टेंट कूलिंग के काम आता है। टाइमर ऑन और टाइमर ऑफ जो है मैक्सिमम यूज़ होता है। तो ये चीज़ें हैं, इस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ का और ध्यान रखिए, जब सर्दियों में आपका एसी यूज़ में नहीं होता तो कोशिश करिए कि एसी को कवर करके रखिए और जो इसकी बैटरीज होती हैं उनको भी निकाल के रख दीजिए। बैटरी फालतू में लगा के मत रखिए, क्योंकि कई बार बैटरी लीक हो जाती है, कुछ बैटरीज फिर रिमोट ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। मैं अगले वीडियो में मिलूंगा कुछ और नए गैजेट्स के साथ में।